हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज एक नए plant के साथ आई हूँ। ये जो plant है फ्रेंड्स, ये गुड़हल का plant है। हिबिस्कस कहते हैं इस plant को। आज इस plant में जो कीड़े लग जाते हैं, जिसे मीली बग कहा जाता है, सफ़ेद रंग के कीड़े होते हैं चिपचिपे से, उन कीड़ों से कैसे छुटकारा पाएँ आप अपने पौधों से, इसी के ऊपर बात करूँगी। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को। तो चलिए शुरू करती हूँ। ये मेरा पूरा पहले आप लोगों को plant दिखा दूँ फ्रेंड्स, हिबिस्कस का plant है। वैसे तो हिबिस्कस गुड़हल plant की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं और बहुत सारे रंगों में भी आप लोगों को मिल जाएगा। सफ़ेद, पीला, गुलाबी, बहुत सारे रंगों में, लाल और हाइब्रिड वैरायटी भी आती है इसकी, जिसमें डबल पेटल वाले जो फूल होते हैं बहुत सुंदर लगते हैं, काफ़ी घने फूल होते हैं वो। ये सिंगल पेटल वाला plant है ये मेरा हिबिस्कस का। तो बहुत सुंदर plant है गर्मियों का, गर्मियों में ही इसमें फ्लावरिंग होती है इन प्लांट्स में। बहुत ही खूबसूरत plant है गर्मियों का। ये देखिए इसमें कितने सारे बर्ड्स बन रहे हैं फ्रेंड्स। इस plant की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस plant को जो होती है फ्रेंड्स, वो होती है इन, इनमें जो कीड़े लग जाते हैं, जिसे मीली बग कहा जाता है इंग्लिश में। सफ़ेद रंग के चिपचिपे से होते हैं, Aphids भी कहते हैं जिसे। बहुत परेशान करते हैं। इसमें जो नई कलियां खिलती हैं, बनती हैं, उनको वो जो कीड़े होते हैं पूरी तरह से चाट चाट कर ख़त्म कर देते हैं। उसमें जो स्टेम्स होते हैं, डालियों को पूरा चाट जाते हैं और plant पूरा ख़राब होता है और फ्लावरिंग भी नहीं होती है। अगर फ्लावरिंग हो रही है, फूल आ रहे हैं, तो पत्ते पीले होने लगेंगे, कलियां पीली हो होकर गिरने लग जाती हैं कीड़े की वजह से। तो इससे छुटकारा कैसे पाएँ? तो बहुत आसान है। घर में आप जैसे हैंड वॉश बहुत सारा यूज़ करते हैं हम लोग, केमिकल्स जो होते हैं, हैंड वॉश, डिश वॉश जो किचन में भी यूज़ किया जाता है, अगर वो सब है आपके घर में तो फिर परेशान होने की बात नहीं है। अगर हैंड वॉश यूज़ कर रहे हैं आप तो पाँच से छः एम एल यूज़ करें एक लीटर पानी में। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाऊं फ्रेंड्स, एक स्प्रे बॉटल अगर हो आप लोगों के पास इस तरह का, तो उसमें पाँच से छः एम एल डाल दें और एक लीटर पानी भर के अच्छे से मिलाकर उसको, और फिर इसके सारे पत्तों पर, सारी डालियों पे, जितने भी ब्रांचेस हैं जहाँ जहाँ कीड़े लग रहे हैं उस पर स्प्रे कर दिया करें।
और ध्यान रखें कि ज़रूरत से ज़्यादा स्प्रे ना करें। हल्का हल्का स्प्रे करें जहाँ ज़्यादा इफ़ेक्टेड एरिया है। अफेक्टेड एरिया है, वहाँ पे स्प्रे करें थोड़ा ज़्यादा, ताकि कीड़े हट सकें अच्छे से। और ये काम आप लोग शाम के टाइम पे कर सकते हैं, क्योंकि शाम के टाइम पे जो कीड़े होते हैं थोड़े से सुस्त हो जाते हैं। शाम या रात को ये काम करें तो आप लोगों को ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। और फिर नेक्स्ट डे आप लोग इन प्लांट्स को पानी से, सुबह पानी से शावरिंग कर सकते हैं इन प्लांट्स के ऊपर, ताकि जो केमिकल्स होते हैं डेटॉल हैंड वॉश में वो सब भी हट जाएँ, क्योंकि केमिकल्स जो होते हैं प्लांट्स के लिए अच्छे नहीं होते हैं। तो इसलिए इन प्लांट को सुबह के टाइम पे धो दिया करें, ताकि ये धूप निकलते समय, जब धूप निकल जाए तो ये प्लांट पूरी तरह से सूख जाए और फिर इसमें कीड़े ना लगें। और ये काम आप सप्ताह में एक बार कर सकते हैं। अगर हैंड वॉश में डेटॉल नहीं है, कोई और भी हैंड वॉश है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर हैंड वॉश नहीं है, अगर बर्तन धो, धोने के धोने का डिश वॉश आप लोगों के पास है तो उसको भी आप मिला सकते हैं थोड़ा सा एक लीटर पानी में मिलाकर और फिर स्प्रे करें इन प्लांट्स के ऊपर। या फिर आप साबुन, अगर डिश वॉश भी अगर उस तरह का नहीं है लिक्विड फॉर्म का, तो आप साबुन को भी अच्छे से पानी में मिला के और उस पानी का झाग जब बन जाए तो उसमें स्प्रे कर दिया करें। और प्लांट को हमेशा तिरछा करके प्लांट के ऊपर स्प्रे किया करें, वरना ज़्यादा पानी अगर केमिकल वाला पानी अगर ज़्यादा जड़ों में चला जाएगा तो आपका प्लांट हो सकता है कि ख़राब हो जाए। इसलिए बहुत सावधानी से अपने प्लांट में इसका स्प्रे किया करें। मिलीबग जो कीड़ा होता है वो बहुत चिपचिपा सा होता है, इसके स्टेम्स में, कलियों में चिपका रहता है और वो बहुत जल्दी जल्दी अटैक करता है हिबिस्कस के प्लांट में। और अगर आपका किसी भी प्लांट में वो कीड़े लगे हैं, मिलीबग जो कीड़ा जिसके बारे में मैं बता रही हूँ, अगर वो किसी भी प्लांट में अगर लगा आपका, तो वहाँ जो भी आसपास प्लांट आपने रखे हैं वो उस प्लांट से हट के दूसरे प्लांट में भी चला जाता है। तो इसीलिए ध्यान रखें कि अगर किसी प्लांट में है तो उसको अलग करके रखें, फिर उसका इलाज अलग से करें। तो I hope आप लोगों को प्लांट वीडियो अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को बेल आइकन क्लिक करके सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मेरे सारे प्लांट वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.